Hello friends, welcome to Indian GS. तो फ्रेंड्स, आज हम लोग SSC CGL का एग्ज़ाम जो 3 दिसंबर 2022 को कंडक्ट करवाया गया था और उसमें जनरल अवेयरनेस में पूछे गए प्रश्नों को आज इस वीडियो में डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ डिस्कशन करेंगे। जो लोग एसएससी का तैयारी कर रहे हैं और जो लोग एग्ज़ाम दे के आए हैं उन सभी के लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको पता चलेगा कि कैसा कैसा एग्ज़ाम पूछा गया था एसएससी के द्वारा जीके जीएस में। तो चलिए जानते हैं क्या क्या क्वेश्चन पूछा गया था। पहला क्वेश्चन ये था, निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य मुख्य रूप से भारतीय राज्य बिहार में किया जाता है? मतलब बिहार का लोक नृत्य कौन सा है जो कि बिहार में ही किया जाता है? तो इसमें ऑप्शन दिया गया था कुमट्टी, घूमर, विदेशिया और कालबेलिया। तो इसका सही उत्तर क्या है? विदेशिया इसका सही उत्तर है जो कि बिहार में किया जाता है। अब इसका कुछ एक्सप्लेनेशन जान लेते हैं। विदेशिया बिहार का एक प्रसिद्ध लोक नृत्य है और विदेशिया वास्तव में एक प्रकार का नाटक है जो परंपरा और आधुनिकता, शहरी और ग्रामीण, अमीर और गरीबी जैसे विरोधाभासी विषयों से संबंधित है ये लोक नृत्य। इस नृत्य का उपयोग इसके निर्माता के विचारों को निष्पादित करने के लिए किया जाता है। मतलब जो इसके निर्माता है उसके विचारों को निष्पादित करने के लिए इस नृत्य को किया जाता है। अब विदेशिया नृत्य में महिला भागों को पुरुष अभिनेता नर्तकियों द्वारा बजाया जाता है। मतलब ये जो फीमेल वाला पार्ट होता है वो पुरुषों के द्वारा ही किया जाता है इस नृत्य में। अब आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया था, भारत का अंतिम शक्तिशाली मुगल शासक किसे माना जाता था? तो ये ऑप्शन दिया गया था अकबर, शाहजहां, औरंगजेब और अकबर सेकंड। तो इसका सही उत्तर ये था औरंगजेब था इसका सही उत्तर, जो भारत का अंतिम शक्तिशाली मुगल शासक जिसे माना जाता है, तो ये औरंगजेब को माना जाता है। अब देख लेते हैं मोइनुद्दीन मोहम्मद, जिसे आमतौर पर औरंगजेब या फिर आलमगीर के नाम से जाना जाता था, भारत पर राज करने वाला छठा मुगल शासक था ये औरंगजेब। और इसका शासनकाल था सोलह सौ अंठावन से लेकर 1707 तक, मतलब जब तक इसकी मृत्यु हो गई थी, 1707 में इसकी मृत्यु हो गई थी, तब तक इन्होंने शासन चलाया था हमारे भारत में। औरंगजेब ने भारतीय महा उपमहाद्वीप पर लगभग आधी सदी राज किया, मतलब हाफ सेंचुरी तक इन्होंने राज किया था। वह अकबर के बाद सबसे अधिक समय तक शासन करने वाला मुगल शासक था। मतलब अकबर पहला था और दूसरा कौन था? ये औरंगजेब था, जो कि सबसे ज़्यादा टाइम तक भारत में शासन किए थे।
अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। Question number three, identify an option that does not represent prokaryotic cell. मतलब उस ऑप्शन को चुनना है जो प्रोकैरियोटिक सेल को नहीं दर्शाता है। तो ये कौन सा है? ये ऑप्शन नंबर थ्री जिसको स्पर्म बोला जाता है, ये है जो कि प्रोकैरियोटिक सेल ये नहीं है। और बाकी ये सब प्रोकैरियोटिक सेल हैं, ब्लू एल्गी और माइकोप्लाज्मा और ये नाम प्लूरोपेन्यूमिया लाइक ऑर्गेनिज्म, ये सभी प्रोकैरियोटिक सेल्स हैं। अब जान लेते हैं प्रोकैरियोटिक सेल्स एक्चुअली होता क्या है। तो prokaryotic cells are the cells that do not have true nucleus, मतलब इन सभी के पास एक न्यूक्लियस नहीं होता है, मतलब न्यूक्लियस विकसित नहीं होता है। एंड मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल इन सभी में नहीं पाया जाता है, इन सभी ऊतकों में, सेल्स में। तो इसे क्या बोल, बोला जाता है? प्रोकैरियोटिक सेल्स बोला जाता है। अब आगे जान लेते हैं, अब स्पर्म के बारे में जान लेते हैं कुछ information. Sperm is the male reproductive cell, मतलब ये मादा रिप्रोडक्टिव सेल है और जिसे गैमेट भी बोला जाता है। In an angiogamous famous sexual form से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, मतलब ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बाद फॉर्म होता है। Animals produce motile sperm with a tail known as flagellum which are known as spermatozoa, while some red algae and fungi produce non-motile sperm cell known as spermatia, जिसको बोला जाता है। अब स्पर्म का डायग्राम थोड़ा देख लेते हैं। ये स्पर्म का जो सबसे पहले वाला हिस्सा होता है जिसको हेड बोला जाता है, मतलब जो जिसको सिर बोला जाता है ऊपरी हिस्सा को। अब इसमें हेड में क्या क्या होता है? एक्रोसोम होता है और न्यूक्लियस होता है, सेंट्रियोल होता है और इसको गर्दन बोला जाता है स्पर्म का। और ये मिडिल पाथ को क्या बोला जाता है? मिडिल पीस को, ये मिडिल पीस होता है जिसको बोला जाता है माइटोकॉन्ड्रियन बोला जाता है इस बीच वाले हिस्से को। और प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये साइड साइड वाले हिस्से को प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोला जाता है और ये पिछला हिस्सा को टेल बोला जाता है जिसको फ्लैजिलियम भी बोला जाता है। तो ये है स्पर्म का एक डिटेल इंफॉर्मेशन, इसे देख लें, दो बार लिख लें भी अगर, ताकि आपको अच्छे से मेमोराइज हो जाए। अब आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है। मार्च 2022 में प्रमोद सावंत गोवा के कितने नंबर के मुख्यमंत्री बने थे? तो इसका ऑप्शन दिया गया था ग्यारहवें नंबर के, दसवें नंबर के, तेरहवें नंबर के, पंद्रहवें नंबर पे। तो फिर ये इसका राइट आंसर क्या है? तो थर्ड ऑप्शन है जो कि तेरहवें नंबर के ये मुख्यमंत्री बने थे Pramod Sawant. After the death of Manohar Parrikar, Pramod Sawant was sworn in the chief minister of on 19 मार्च 2019 को। मतलब मनोहर पारिकर जी के मृत्यु के बाद प्रमोद सावंत जी गोवा के चीफ मिनिस्टर बने थे 19 मार्च 2019 को, और ये तेरहवें नंबर के चीफ मिनिस्टर हैं गोवा के प्रमोद सावंत। और मनोहर पारिकर जी कितने नंबर के थे? तो ये बारहवें नंबर के थे। ये सब याद कर लें ताकि अगर नेक्स्ट एग्जाम कोई भी एसएससी का एग्जाम हो, सीएचएसएल, एमटीएस, उन सभी एग्जामों में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, मतलब इसी से रिलेटेड क्वेश्चन हो सकते हैं। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न, पांचवा प्रश्न, फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप भारत 2022 के लिए आधिकारिक ड्रॉ कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इसका ऑप्शन दिया गया था भारत, चीन पीपल्स रिपब्लिक, ब्राजील और चौथा ज्यूरिक। तो ये ज्यूरिक में आयोजित किया जाएगा फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप। अब अगला प्रश्न देखते हैं, छठा प्रश्न, ब्लैंक दिया हुआ है, को भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के छत्तीसवें अध्यक्ष के रूप में चुना गया, मतलब किसको चुना गया है छत्तीसवें अध्यक्ष के रूप में? तो इसमें ऑप्शन दिया गया है रवि कुमार एस, रोजर बिन्नी, प्रदीप सिंह खरोला, भूषण अछीकर। तो इसका राइट आंसर क्या है? रोजर बिन्नी जी, जो कि छत्तीसवें नंबर के अध्यक्ष बने हैं बीसीसीआई के। पूर्व अध्यक्ष सौरव गांगुली थे और अब बने हैं रोजर बिन्नी। और सचिव जय शाह, उपाध्यक्ष राजीव शुक्ला और कोषाध्यक्ष अरुण सिंह धूमल हैं। अब रोजर बिन्नी जो हैं एक पूर्व दिग्गज क्रिकेटर भी रह चुके हैं रोजर बिन्नी। अब Bharat cricket control board BCCI का नया अध्यक्ष रोजर बिन्नी हैं। ये कुछ इन्फॉर्मेशन है रोजर बिन्नी से रिलेटेड, इनको देख लें। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न, ओडिशा के पहले ओडिसी शास्त्रीय नर्तक का नाम बताइए जिन्हें पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो इसका सही ऑप्शन क्या है, मतलब नाम क्या है? तो केलचूरन केलुचरण महापात्रा जी को मिला था, जो कि उड़ीसा की शास्त्रीय नर्तक थी और जिन्हें पद्म विभूषण अवार्ड मिला था। अब अगला प्रश्न देखते हैं, दादा भाई नौरोजी ने अपनी पुस्तक, मतलब इस पुस्तक का नाम क्या था, के माध्यम से ब्रिटिश शासन के आर्थिक प्रभाव की तीखी आलोचना की थी। तो इसमें ऑप्शन दिए गए थे India Today, the India of the idea of India, the history of British India और चौथा ऑप्शन क्या था, poverty and un British rule in India. तो इसका सही आंसर यही होगा, poverty and un British rule in India. ये पुस्तक दादा भाई नौरोजी के द्वारा लिखी गई थी, जिसमें जो ब्रिटिश शासन था उसका कड़ा आलोचना किया गया था, कैसे हमारे इंडिया का धन ब्रिटिश लोग ले जाते थे उसका जिक्र इस बुक में किया गया था। अब जान लेते हैं कुछ और डिटेल्स के बारे में। भारत में गरीबी और गैर ब्रिटिश शासन, मतलब इसी का हिंदी रूपांतरण रूपांतरण है poverty and un British rule in India. पुस्तक 1901 में दादा भाई नौरोजी द्वारा लिखी गई थी, मतलब 1901 में इस पुस्तक को लिखा गया था। और सर दादा भाई नौरोजी, जिसको दरौदी भी बोला जाता है, 4 सितंबर 1825 को इनका जन्म हुआ था और 30 जून 1917 को इनकी मृत्यु हो गई थी। को भारत के ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से जाना जाता है और भारत का अनौपचारिक राजदूत के रूप में भी इनको जाना जाता है। ये सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि इस बार इनके पुस्तक से रिलेटेड पूछ दिया गया, तो अगला बार हो सकता है कि इनको और किस किन नामों से जाना जाता है ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ये याद कर लें। अगला पॉइंट क्या है, श्री दादा भाई नौरोजी का शैक्षिक पक्ष अत्यंत उज्जवल रहा, मतलब इन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से अपना शैक्षण शैक्षिक मतलब ग्रहण किया था शिक्षा। 1845 में एल्फिंस्टन कॉलेज में गणित के प्राध्यापक हुए दादा भाई नौरोजी और यहाँ के एक अंग्रेज अंग्रेजी प्राध्यापक ने ही इन्हें भारत की आशा की संज्ञा दी थी, मतलब उन्होंने भारत की आशा कहकर दादा भाई नौरोजी को पुकारा था। अब अगला प्रश्न देखते हैं, एवेंजेलिस्टा टोरिसेली किस खोज के लिए प्रसिद्ध है, मतलब इन्होंने क्या चीज खोजा था, तो ये मरकरी बैरोमीटर का आविष्कार इन्होंने किया था, ये इसका राइट आंसर है। बाकी सब ऑप्शन दिए हुए हैं, ये सभी देख लें। अब अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य सरकार ने सितंबर 2022 में भूजल तालिका में सुधार के लिए छाता योजना की शुरू शुरुआत की थी? तो इसमें ऑप्शन दिए गए थे मध्य प्रदेश, कर्नाटका, उड़ीसा और उत्तर प्रदेश। तो इसका राइट आंसर है उड़ीसा सरकार ने छाता योजना की शुरुआत की थी। अब इस योजना का लक्ष्य क्या था, इसको क्यों शुरू की गई थी, उसे जान लेते हैं। छाता स्कीम राज्य के उनतीस हजार पाँच सौ निजी भवनों और बावन जल तनावग्रस्त ब्लॉकों और 27 शहरी क्षेत्रों को कवर करने वाले 1925 सरकारी भवनों में लागू की जानी है, मतलब ये इन इन भवनों में लागू की जानी है। छाता स्कीम का क्या लक्ष्य है? इसका लक्ष्य है पाँच साल में तीन सौ तिहत्तर पॉइंट फाइव टू करोड़ लीटर पानी का संचयन करना इसका लक्ष्य है। और छाता योजना के तहत सालाना औसतन चौवन करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। इतना करोड़ रुपये सालाना खर्च किए जाएंगे छाता योजना के तहत। मतलब इसमें पानी से रिलेटेड है, पानी पहुंचाना घरों घरों तक और शहरी भवनों तक, ये सभी इसका मेन रोल है। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा गया था। वांगला त्यौहार निम्नलिखित में से किस जनजाति द्वारा मनाया जाता है? तो इसमें ऑप्शन दिया गया है भील जनजाति, भूटिया जनजाति, थारू जनजाति और गारो जनजाति। तो इसका राइट आंसर ही गारो जनजाति है। गारो जनजाति के द्वारा ही वांगला त्यौहार मनाया जाता है। अब देख लेते हैं कुछ डिटेल। वांगला भारत के पूर्वोत्तर में स्थित मेघालय राज्य और उत्तरी बांग्लादेश के कुछ क्षेत्रों में बसने वाले गारो समुदाय द्वारा नवंबर के महीने में फसल कटाई से संबंधित एक उत्सव है। मतलब जब फसलों को काटा जाता है उस टाइम इस त्यौहार को मनाया जाता है, वार-, वांगला त्यौहार। गारो भाषा में वांगला का अर्थ है सौ ढोल है इसका अर्थ, वांगला का अर्थ। और इस त्यौहार में पारंपरिक गारो आस्थाओं के सलजोंग नामक सूर्य देवता, मतलब सलजोंग नामक सूर्य देवता का सम्मान किया जाता है, जो फसल की अधिदेवता भी माने जाते हैं गारो जनजाति में सालजोंग। गारो जनजाति पाए कहा जाता है? जो गारो खासी और जयंतिया हिल्स हैं मेघालय ये सब इलाके में, उस इलाके में गारो जनजाति पाए जाते हैं। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा गया था, बारहवां प्रश्न, which of the following statement is correct. पहला स्टेटमेंट दिया गया है the family welfare programme has sought to promote responsible and planned parenthood on a compulsory basis, ये पहला स्टेटमेंट है। और दूसरा स्टेटमेंट है the national population policy 2000 provides a policy framework for imparting free and compulsory education up to 14 year of age. तो इसका सही आंसर क्या है? ओनली टू, मतलब केवल दूसरा स्टेटमेंट सही है, बाकी ये पहला स्टेटमेंट गलत दिया हुआ है और करेक्ट स्टेटमेंट ही पूछा गया है। अब अगला प्रश्न देखते हैं, तेरहवां नंबर ब्लैंक दिया गया है, is a record of asset and liabilities of any firm. मतलब इसमें ऑप्शन दिया गया है bank bailout, balance sheet, balance of payment और बिल फाइल। तो इसका सही आंसर क्या है? बैलेंस शीट होगा इसमें। और balance sheet is, is a record of asset and liability of any firm. अब बैलेंस शीट के बारे में हम लोग कुछ जान लेते हैं कि बैलेंस शीट एक्चुअली होता क्या है। तो एक्चुअली इसमें रिकॉर्ड रखा जाता है कोई भी कंपनी का क्या एसेट होता है, क्या लाइबिलिटीज होती है, क्या शेयर होल्डर होता है और इक्विटी क्या क्या होती है, और फाइनेंशियल स्टेटमेंट जितने भी होते हैं उस कंपनी के इस बैलेंस शीट में रखे जाते हैं, मतलब लिखे जाते हैं, उसमें मेंशन किया हुआ रहता है। The balance sheet is a Is one of the three core financial statement that are used to evaluate a business. मतलब किसी भी बिजनेस को इवेलुएट करने के लिए बैलेंस शीट का यूज किया जाता है। It provides a snapshot of a company's finances, what it owns and owes as of the date of publication. मतलब इसमें एक स्नैपशॉट मिलता है, मतलब एक ओवरव्यू बताया जाता है एक कंपनी का कि कितना इसमें एसेट्स है, लाइबिलिटी है, शेयर होल्डर इक्विटी कितना कितना है, वो प्रोवाइड करता है बैलेंस शीट। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न, चौदहवां प्रश्न, जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या है, ये पूछा गया था। तो ये इसका रासायनिक सूत्र है C A S O four into two H two O, इसका रासायनिक सूत्र है। ये सभी ऑप्शन दिए गए थे, तो राइट ऑप्शन यही है C S O four into two H two O. दोस्तों जो पिछले वीडियो मेरे नहीं देखे थे, जिस दिन एग्जाम हुआ था उसके कुछ दिन बाद मैंने SSC CGL का क्वेश्चन एनालिसिस किया हुआ था, वो देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, उसमें मैंने ये इसको डिस्कस किया था इस क्वेश्चन को। अब आगे देख लेते हैं और भी अदर केमिकल नेम और उसका फॉर्मूला क्या क्या होता है उनको देख लेते हैं। एलुमिना, जिसका केमिकल नेम होता है एल्यूमिनियम ऑक्साइड, और इसका फॉर्मूला क्या होता है A L two O three इसका फॉर्मूला होता है। अब बेकिंग सोडा कॉमन नेम, मतलब जिसको हम लोग बोलचाल की भाषा में हम लोग बोलते हैं उसको कॉमन नेम बोला जाता है, जिसको हम लोग बेकिंग सोडा मान लीजिए कॉमन नेम इसका बेकिंग सोडा है, और केमिकल नेम इसका क्या है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट इसका केमिकल नेम है बेकिंग सोडा का, और इसका फॉर्मूला होता है N A H C O three इसका फॉर्मूला होता है बेकिंग सोडा का। और ब्लीच का केमिकल नेम क्या होता है, हाइड्रोजन पेरोक्साइड और सोडियम हाइपोक्लोराइट इसका ब्लीच का केमिकल नेम होता है, और इसका फॉर्मूला क्या होता है H two O two N A C L O इसका फॉर्मूला होता है। एच टू ओ टू भी होता है और एन ए सी एल ओ भी, दोनों इसका फॉर्मूला होता है। अब आगे देखते हैं, ये ब्लीच लिक्विड का फॉर्मूला था। अब ब्लीच सॉलिड का फॉर्मूला क्या होता है और इसका केमिकल नेम क्या है, सोडियम पर बोरेट, और इसका केमिकल फॉर्मूला है N A B O two into H two O two into three H two O इसका केमिकल फॉर्मूला है ब्लीच का, जो सॉलिड स्टेट में रहता है। अब ब्लू स्टोन का केमिकल नेम क्या है, कॉपर टू सल्फेट पेंटाहाइड्रेट है इसका केमिकल नेम, और केमिकल फॉर्मूला है C U S O four into five H two O है ब्लू स्टोन का केमिकल फॉर्मूला। अब बोरेक्स का जान लेते हैं। बोरेक्स का केमिकल नेम है सोडियम टेट्राबोरेट डिहाइड्रेट, और इसका केमिकल फॉर्मूला है N A two B four O seven into ten H two O, ये है केमिकल फॉर्मूला। और ब्राइम स्टोन, इसका केमिकल नेम है सल्फर, और जिसको एस से सूचित किया जाता है केमिकल फॉर्मूला से।
कार्बन टेट्राक्लोराइड, इसका केमिकल नेम है टेट्राक्लोरोमीथेन, इसका केमिकल नेम है और इसका फॉर्मूला है सी सी एल फोर, इसका फॉर्मूला है। चिल सालपेटर, इसका केमिकल नेम है सोडियम नाइट्रेट और फॉर्मूला है N A N O three. Chloroform trichloromethane इसका केमिकल नेम है और C H C L three इसका फॉर्मूला है। और cream of tartar potassium hydrogen tartrate इसका केमिकल नेम है और K H C four H four O six इसका फॉर्मूला है। दोस्तों वीडियो को पॉज करके इसको एक दो बार देख लें, पढ़ लें, ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। बाकी आप खुद देख लें, इतना मैंने डिस्कस कर दिया है। तो चलिए अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न, क्योंकि वीडियो का लेंथ ज़्यादा बढ़ जाएगा अगर इस तरह अगर हम, हालांकि ये एक पूरा एक अलग वीडियो बनता, लेकिन इसको इसी में इंक्लूड कर दिया गया है। तो आप एक बार वीडियो को पॉज करके इसको देख लें बढ़िया से, या फिर इसे नोट कर लें, क्योंकि इस बार तो पूछा गया था, तो अगले बार चांसेस है कि इन सभी में से कोई एक पूछा जाएगा। इस बार क्या पूछा गया था, जिप्सम का केमिकल फॉर्मूला जो कि C S O four into two H two है। तो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि मैं नेक्स्ट टाइम इनमें से ही कोई अगला होगा। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा गया था। निम्नलिखित में से कौन पंद्रह प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले धात्विक रासायनिक तत्वों के सदस्य हैं जिनकी परमाणु संख्या संतावन और इकहत्तर के बीच है? तो ये है लेंथेनॉइड है, जिनकी परमाणु संख्या संतावन से इकहत्तर के बीच है। और भी ऑप्शन दिए गए थे एक्टिनॉइड्स, क्षारीय धातुएं, हेलोजन, जो कि सही आंसर है लेंथेनॉइड। अब लेंथेनॉइड के बारे में जान लेते हैं। Lanthanoid series of chemical elements comprise of 15 metallic chemical element, मतलब इस सीरीज में 15 मेटालिक केमिकल एलिमेंट्स होते हैं विथ एटॉमिक नंबर्स इक्यावन से इकहत्तर तक, मतलब परमाणु संख्या इक्यावन से लेके इकहत्तर तक होता है। अब अगला पॉइंट देखते हैं। This elements along with the chemically similar element, मतलब इन सभी एलिमेंट में केमिकली सिमिलर सिमिलरिटी पाई पाई जाती है केमिकली रूप से। Scandium, scandium and yttrium are often collectively known as the rare earth element, मतलब इन दोनों को रेयर अर्थ एलिमेंट बोला जाता है, स्कैंडियम और यात्रियम को, और जिसे रेयर अर्थ मेटल भी कहा जाता है। अब the for informal chemical symbol lanthanoid group को क्या किस सिंबल से प्रस्तुत किया जाता है? तो एल एन से प्रस्तुत किया जाता है। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न।
कौन सा अनुच्छेद संविधान में संशोधन करने के लिए संसद की शक्ति तथा इसके लिए प्रक्रिया से संबंधित है? तो ये है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। इसके तहत संसद को ये पावर मिल जाती है कि वो हमारे संविधान को संशोधन कर सके, मतलब अमेंडमेंट कर सके, और इसी अनुच्छेद के द्वारा संविधान को संशोधित किया जाता है पार्लियामेंट के द्वारा। और भी ऑप्शन दिए गए थे अनुच्छेद तीन सौ बावन, अनुच्छेद दो सौ उनचास और तीन सौ पैंसठ। तो ये सभी देख लें। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न। भूगर्भ शास्त्र जियोलॉजी के जनक के रूप में किसे जाना जाता है, ये पूछा गया था। इसमें ऑप्शन दिए गए थे, पहला ऑप्शन जेम्स हटन, दूसरा आर्ट स्मिथ, जॉन बटलर और अल्फ्रेड वेगनर। तो इसका सही आंसर क्या है? जेम्स हटन है, जिसे जियोलॉजी का फादर कहा जाता है। अभी इसके बारे में जान लेते हैं। The Scottish naturalist James Hutton, ये कहाँ के थे? स्कॉटलैंड के थे, जो कि नेचुरलिस्ट थे। Is known as the father of geology, इनको फादर ऑफ जियोलॉजी के नाम से जाना जाता है। और इसका मेन रीजन क्या था? Because of his attempt to formulate geological principle based on observation of rocks, मतलब इन्होंने पत्थरों से जियोलॉजिकल प्रिंसिपल्स निकाले थे और ऑब्जर्व किया था पत्थरों को, जिसके कारण इनको फादर ऑफ जियोलॉजी कहा जाता है। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न। In which among the following sites of Harappan civilization Jabeti Jadeite stone was found? तो ये ऑप्शन दिए गए थे महाराष्ट्र, दोजाली हैंडिंग, हलूर, मेहरगढ़। तो इसका सही आंसर क्या है? दाउजाली हेडिंग इसका सही आंसर है, जहां पर हड़प्पा सिविलाइजेशन का जदैत स्टोन मिला था। अब जदैत स्टोन के बारे में जान लेते हैं। ये है इस प्रकार का जदैत स्टोन दिखता है जो काफ़ी कलरफुल होता है और मतलब इसको अंगूठी वगैरह में यूज किया जाता है। अब देखते हैं jadeite is a pyroxene mineral, ये क्या है? पायरोक्सिन मिनरल है विथ कॉम्पोजिशन इसका क्या है? N A L S I two O six इसका कॉम्पोजिशन है, मतलब केमिकल फॉर्मूला जदैत स्टोन का है ये। इट इज़ हार्ड, ये काफ़ी हार्ड होता है और जिसका हार्डनेस होता है 6.5 से लेकर 7.0 तक इसका हार्डनेस होता है। अब it is found in a wide range of colours, मतलब बहुत ही कलरों में ये पाया जाता है, लेकिन मोस्ट ये मोस्टली ग्रीन और वाइट कलर में मिलता है जदैत स्टोन जो होता है। तो ये था दोस्तों जदैत स्टोन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, इसे देख लें एक बार। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न। बीच वॉलीबॉल कोर्ट की लंबाई कितनी होती है, ये प्रश्न पूछा गया था और इसमें ऑप्शन दिए गए थे 12 मीटर, 16 मीटर, 15 मीटर, 20 मिनट, 20 मीटर। तो इसका सही उत्तर क्या है? 16 मीटर इसका सही उत्तर है। बीच वॉलीबॉल कोर्ट की लंबाई 16 मीटर होती है।
अब आगे देखते हैं बीसवां नंबर प्रश्न, मिर्जा कामरान किस मुगल सम्राट का भाई था? ये मिर्जा कामरान जो था वो किस मुगल सम्राट का भाई था? इसमें ऑप्शन दिए गए हैं जहांगीर, अकबर, शाहजहां, हुमायूं। तो हुमायूं का सौतेला भाई था मिर्जा कामरान, मतलब सौतेली माँ से हुआ बेटा। अब देख लेते हैं मिर्जा कामरान के बारे में कुछ जानकारी। मिर्जा कामरान बाबर का पुत्र और हुमायूं का सौतेला भाई था, मतलब हुमायूं का सौतेला भाई था और बाबर का पुत्र था। कामरान मिर्जा ने मुगल साम्राज्य में काबुल और लाहौर का शासन ले लिया। मतलब ये कहाँ शासन करता था? काबुल में और लाहौर में शासन करता था। और बाबर ने मरने से पहले ही इस तरह से राज्य को बांटा ताकि आगे चलकर दोनों भाइयों में लड़ाई ना हो। इन दोनों भाइयों में लड़ाई ना होने के हो, हो इसीलिए बाबर ने अपने क्षेत्र को, शासन क्षेत्र को इस तरह बांटा था ताकि दोनों में कॉन्फ्लिक्ट ना हो, आपस में लड़े नहीं। लेकिन फिर भी सौतेला भाई होने के कारण आपस में तो कभी-कभी लड़ाइयाँ होते रहती होगी। कामरान आगे जाकर हुमायूं का कड़ा प्रतिद्वंदी बन गया, मतलब बाद में कामरान हुमायूं का ही दुश्मन बन गया था। अब अगला प्रश्न देखते हैं कामरान मिर्जा के बारे में कुछ जानकारी। इनका जन्म हुआ था 1512 ईस्वी में काबुल में हुआ था, जो कि अफगानिस्तान में है। और ये मरा था 5 अक्टूबर पंद्रह को मरा था और मक्का में मरा था, जो कि सऊदी अरबिया में है, मक्का। अब पेरेंट्स कौन कौन थे? बाबर और इनकी माँ का नाम क्या था? गुलरुख बेगम इनकी माँ का नाम था और पिता का नाम बाबर था। और इसके सिबलिंग मतलब भाई कौन थे? तो ये हुमायूं था और गुलब गुलबदन बेगम मतलब बहन ये थी। और इनके अंक, अंकल कौन थे? मतलब चाचा नासिर मिर्जा इनके अंकल थे और जहांगीर मिर्जा दोनों इनके अंकल थे। और ये किस डायनेस्टी से बिलोंग करते थे? तो ये तिमुरिद डायनेस्टी से ये बिलोंग करते थे कामरान मिर्जा। तो ये है मिर्जा कामरान मिर्जा के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन, इसे देख लें एक दो बार। अब आगे देखते हैं, Which of the following is not an aid or auxiliary to trade, मतलब व्यापार के लिए कौन सा एक उचित वर्ड नहीं है। इसमें ऑप्शन दिया गया था होर्डिंग, वेयर हाउसिंग, इंश्योरेंस, ट्रांसपोर्टेशन। तो सही उत्तर क्या है? होर्डिंग। होर्डिंग एक्चुअली होता क्या है, जिसको हिंदी रूप में हम लोग बोलते हैं जमाखोरी बोला जाता है। अर्थशास्त्र में किसी व्यापारी द्वारा सामान्य से बहुत अधिक सामान इकट्ठा करना जमाखोरी कहलाता है। मतलब कोई भी व्यापारी के द्वारा मार्केट में चल रहे कोई भी सामान को बहुत ही ज़्यादा मतलब स्टोर करके रख लेना, इसको जमाखोरी कहते हैं। अब इसका मेन उद्देश्य क्या होता है? इसका मुख्य उद्देश्य बाजार में सामानों की कृत्रिम कमी पैदा करना, मतलब शॉर्टेज पैदा करना मार्केट में, और इससे सामान्य लाभ की अपेक्षा बहुत अधिक लाभ कमाना। क्योंकि अगर बाजार में उस सामान की अगर कमी रहेगी तो ये जो इसको होर्ड करके रखा है, होर्डिंग जमाखोरी करके रखा है, वो अपने मनमाने तरीके से दामों में बेच सकता है उस सामान को। तो ये रहा होर्डिंग का मीनिंग। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा गया था। निम्नलिखित में से कौन ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय थे? इसमें ऑप्शन दिया गया था रविशंकर, पंडित रविशंकर, पंडित शिव कुमार शर्मा, उस्ताद जाकिर हुसैन और पंडित विश्व मोहन भट्ट। तो इसका सही आंसर क्या है? पंडित रविशंकर इसका सही आंसर है, जिनको हमारे भारत में प्रथम ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाले व्यक्ति हैं। अब जान लेते हैं कुछ और इनसे रिलेटेड रविशंकर जी के बारे में। पंडित रविशंकर, जिसको और किस नाम से जाना जाता था? रविशंकर, रविंद्र शंकर चौधरी के नाम से इनको जाना जाता था। रविंद्र शंकर चौधरी उर्फ पंडित रविशंकर का जन्म 7 अप्रैल 1920 को हुआ था और ये बनारस में एक बंगाली परिवार में इनका जन्म हुआ था। और इनके पिताजी कौन थे? श्याम शंकर चौधरी इनके पिता का नाम था। के घर सात भाइयों में सबसे छोटे के रूप में हुआ था। मतलब पंडित रविशंकर के टोटल सात भाई थे, जिनमें से ये सबसे छोटे भाई थे। श्याम का विवाह, मतलब इनके पिता का विवाह हेमा गिनी देवी के साथ हुआ था, जो इनकी माँ थी पंडित रविशंकर की, जो नसरतपुर नामक एक छो, एक छोटे से गांव की रहने वाली थी इनकी माँ। शंकर के पांच भाई बहन थे, मतलब इनके पिताजी के, पंडित रविशंकर के पिताजी के पांच भाई बहन थे। उनमें से एक उदय शंकर, जो एक प्रसिद्ध नर्तक कोरियोग्राफर हैं, जिनके साथ उन्होंने यूरोप का दौरा भी किया था। मतलब ये डांसर हैं उदय शंकर जी और कोरियोग्राफर भी। अब इससे रिलेटेड एक और प्रश्न जान लेते हैं। ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाली भारत की पहली महिला कौन है? तो ये है तन्वी शाह है, जो कि ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाली भारत की पहली महिला है। ये तो पुरुष के थे, पहले प्रथम पुरुष थे, तो प्रथम महिला भी कौन होनी चाहिए, कौन है? तो ये तन्वी शाह है। और ये तमिलनाडु की रहने वाली तन्वी शाह का जन्म 1 दिसंबर 1985 को हुआ था। तन्वी शाह का जन्म, उन्होंने तेलुगु, तमिल, हिंदी, स्पेनिश, पुर्तगाली और अरबी में गायन किया था। मतलब इतने भाषाओं में इन्होंने गाना गाया था, जिनके कारण इनको ग्रैमी पुरस्कार मिला था। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न, गर्भवती महिलाओं के लिए किस राज्य में एक विशेष स्वास्थ्य देखभाल अभियान अंचल शुरू किया गया था? मतलब अंचल अभियान किस राज्य में शुरू किया गया था? इसमें ऑप्शन दिए गए थे पंजाब, राजस्थान, गुजरात, हरियाणा। तो इसका राइट ऑप्शन क्या है? राजस्थान में अंचल अभियान चलाया गया था, अंचल योजना चलाया गया था। अब जान लेते हैं अंचल योजना से रिलेटेड कुछ तथ्यों को। राजस्थान में गर्भवती महिलाओं के लिए करौली जिले में, कहा? करौली जिले में एक विशेष स्वास्थ्य देखभाल अभियान अंचल आंचल शुरू किया गया था। इस अभियान को तेरह हजार से अधिक महिलाएं लाभान्वित हो चुकी है। मतलब इस अभियान से इतना महिलाएं, उससे अधिक महिलाएं लाभान्वित हो चुकी हैं। अभियान के दौरान तेरह हजार एक सौ चौवालीस गर्भवती महिलाओं को का उनके हीमोग्लोबिन के स्तर के लिए परीक्षण किया गया था, जिनमें से ग्यारह हजार दो सौ दो को एनीमिक पाया गया। ये देख रहे हैं तेरह हजार में ग्यारह हजार दो सौ दो में एनीमिक पाया गया। अब इसमें क्या बोला गया था, इन महिलाओं को सही दवा और ज़रूरी पौष्टिक आहार लेने की सलाह दी गई। उन्हें खुद को तनाव मुक्त रहने की भी सलाह दी गई। जो जो प्रेग्नेंट हैं उन सभी को ये सभी प्रिकॉशन रखना होगा कि पौष्टिक आहार लेते रहें और ज़्यादा तनाव ना लें, मतलब तनाव मुक्त टेंशन वगैरह ना लें, ताकि आपके बच्चे के लिए ये दिक्कत हो सकता है। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न। कम से कम कितना वर्ष की अवधि के दौरान किसी स्थान के मौसम की अवस्थाओं तथा विविधताओं की औसत परिस्थितियां वहाँ की जलवायु कहलाती है। तो इसमें मतलब ऑप्शन दिया गया है दस वर्ष, बीस वर्ष, पच्चीस वर्ष, तीस वर्ष। तो ये सही उत्तर होगा तीस वर्ष की जो मौसम अवस्था होती है जिसे जलवायु कहते हैं। अब देख लेते हैं कुछ जलवायु के डिफिनेशन को जान लेते हैं। किसी इलाके का किसी एक तरह का औसत मौसम अगर लंबे समय से बना रहता है तो उस, उसे उस इलाके की जलवायु कहा जाता है। और ये लंबा समय कितना तक होना चाहिए? तीस वर्ष तक होना चाहिए। मौसम जहाँ कुछ दिनों या घंटों में बदल सकता है, वहीं जलवायु बदलने में सैकड़ों हजारों साल का समय लगता है। मतलब जलवायु चेंज होने में, जिसको हम लोग क्लाइमेट चेंज बोलते हैं, वो सैकड़ों या तो फिर हजारों साल इसको लगता है, और जो कि अभी चेंज हो ही रहा है। अब अगला प्रश्न देखते हैं और लास्ट प्रश्न देखते हैं। In the beginning of the nineteenth century cotton mills in India were mostly located in which of the following state. मतलब नाइनटीन्थ सेंचुरी में जो कॉटन मिल्स हैं हमारे इंडिया में सबसे ज़्यादा मतलब कहाँ किस स्टेट में लोकेटेड थे, मतलब स्थित थे। इसमें ऑप्शन दिया गया था असम, पंजाब, हरियाणा और महाराष्ट्र। तो, तो सही उत्तर क्या है? महाराष्ट्र। मतलब महाराष्ट्र में उन्नीसवीं सदी में सबसे ज़्यादा कॉटन मिलों को स्थापित किया गया था हमारे भारत में।
अब देख लेते हैं, the first cotton mill in India was established in 1818, मतलब 1818 में पहला कॉटन मिल स्थापित किया गया था हमारे इंडिया में। और कहाँ स्थापित किया गया था? फोर्ट ग्लोस्टर में स्थापित किया गया था, जो कि कलकत्ता में स्थापित किया गया था। But was a commercial failure, मतलब इसमें कुछ फेल्यूर होने के कारण इसको बंद कर दिया गया। अब अगला देखते हैं, second cotton mill in India was established by KGN Dabur, मतलब केजीएन डाबर के द्वारा स्टेबलाइज किया गया था दूसरा कॉटन मिल, और ये अठारह सौ चौवन में स्थापित किया गया था। और इसका नाम क्या रखा गया था? Bombay spinning and weaving company इसका नाम रखा गया था। This mill is said to be the mark of true foundation of the modern cotton industry in India. मतलब ये ऐसा माना जाता है कि ये जो केजीएन डाबर के द्वारा स्टेबलाइज किया गया था Bombay spinning and weaving company, ये माना जाता है कि ये foundation of the modern cotton industry in India इसको माना जाता है। मतलब आधुनिक कॉटन इंडस्ट्री का फाउंडेशन इसी इंडस्ट्री को माना जाता है हमारे भारत में। तो दोस्तों ये था पूछा गया प्रश्न जो कि जनरल अवेयरनेस में पूछा गया था तीन दिसंबर तीन बारह दो हज़ार बाईस में जो कंडक्ट हुआ था एग्जाम एसएससी का। ये सेकंड शिफ्ट सेकंड शिफ्ट का ये क्वेश्चन है, फर्स्ट शिफ्ट में कुछ और हो सकता है, हालांकि क्वेश्चन तो इन्हीं सभी से घुमा फिरा के पूछा जाता है। तो thank you for watching this video. Video को लाइक शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं कैसा रहा। और जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं Indian_GS को, वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलती रहे इस चैनल के थ्रू। तो थैंक यू दोस्तों।